हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Pharmacy Point चैनल को और आपका स्वागत है आपके चैनल आपके चैनल Pharmacy Point में। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अगर आप डिप्लोमा फार्मेसी कर रहे हैं board of technical education board Lucknow की तरफ से, तो आपको आपका मार्कशीट कब तक मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, अभी इस समय लगभग सभी कॉलेजों में केवल आपका फाइनल ईयर का यानी कि डिप्लोमा सेकेंड ईयर का मार्कशीट तो आ गया है, लेकिन अभी तक आपका डिप्लोमा और आपका फर्स्ट ईयर का मार्कशीट नहीं आया है। तो ये आपका फर्स्ट ईयर का मार्कशीट और आपका डिप्लोमा certificate है वो आपको कब तक मिलेगा। और उसके बाद हम इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि जो भी स्टूडेंट का डिप्लोमा फार्मेसी सेकेंड ईयर में यानी कि फाइनल ईयर में बैक लग गया है तो क्या उनको दो मार्कशीट मिलेगी। तो आज हम इस दोनों टॉपिक पर बात करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। ये मेरी एक छो ये मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहती है आप सभी लोगों से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, इस समय लगभग सभी कॉलेजों में केवल आपका डिप्लोमा फार्मेसी के सेकेंड ईयर यानी कि फाइनल ईयर का मार्कशीट आ गया, जिसको आने में करीब दो महीने से ज़्यादा दो महीने से ज़्यादा का समय लगा है। लेकिन अभी तक आपका डिप्लोमा अभी तक आपका डिप्लोमा certificate और आपका फर्स्ट ईयर का जो होता है मार्कशीट होता है वो बोर्ड की तरफ से आपके कॉलेजों में नहीं भेजा गया है। तो आखिरकार इतना समय क्यों लग रहा है? तो इस समय बोर्ड जो है वो आपका समझिए बिल्कुल आपका कछुआ चाल की तरह वहाँ पे आपका सारा काम हो रहा है। इस समय तक आपको इस समय तक आपको फर्स्ट ईयर की मार्कशीट, सेकेंड ईयर की मार्कशीट और आपका डिप्लोमा certificate ये तीनों एक साथ मिल जाना चाहिए था। लेकिन अभी आपका दो महीना से ज़्यादा का समय हो चुका है, लेकिन अभी तक आपका पूरा मार्कशीट और आपके और आपके सभी डॉक्यूमेंट नहीं आए हैं। आपको याद होगा कि सात दिसंबर 2020 को आपका डिप्लोमा फार्मेसी का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया डिक्लेयर कर दिया गया था और आने वाले सात मार्च को आपका तीन महीना पूरा हो जाएगा, लेकिन अभी तक आपको आपके सभी डॉक्यूमेंट सारे कॉलेजों में नहीं पहुँचे हैं। तो उम्मीद है बोर्ड इस पर जल्दी से जल्दी कार्रवाई करेगा और सारे डॉक्यूमेंट जल्दी से जल्दी आपके कॉलेज में आ जाएंगे ताकि सारे छात्रों को मिल सके और वो स्टूडेंट जो है वो अपना रजिस्ट्रेशन फार्मेसी काउंसिल में करा सके। उसके बाद जो स्टूडेंट की बैक लग गई है डिप्लोमा फार्मेसी फाइनल ईयर में, तो उनको मार्कशीट मिलेगी कि नहीं मिलेगी? जी हाँ दोस्तों, आपको भी बाकी स्टूडेंट की तरह आपको मार्कशीट मिलेगी, लेकिन उस पर लिखा होगा एलिजिबल फॉर बैक लिखा होगा। और जब आप स्पेशल बैक पेपर का अगर आपने फॉर्म भरा है और और आप स्पेशल बैक पेपर में अपना सब्जेक्ट जो है उसको उसको अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो उसका आपको दूसरा मार्कशीट मिलेगा। यानी कि डिप्लोमा फार्मेसी के फाइनल ईयर में जो स्टूडेंट की बैक लगी हुई है और वो स्टूडेंट स्पेशल बैक पेपर में अपनी बैक क्लियर करते हैं तो उनको दो मार्कशीट मिलेगा और उसके बाद फर्स्ट ईयर का उनका हो जाएगा मार्कशीट एक हो जाएगा। तो आपको टोटल तीन मार्कशीट मिलेगा और आपको एक डिप्लोमा certificate मिलेगा। तो ये बात आप लोगों को नहीं पता होगी तो मैंने सोचा आपको बता दें। तो जो स्टूडेंट की बैक लगी है डिप्लोमा फार्मेसी फाइनल ईयर में, वो स्टूडेंट को भी उनका मार्कशीट मिलेगा, लेकिन उस पर एलिजिबल फॉर बैक करके लिखा होगा और वो जब अपना बैक क्लियर कर लेंगे तो उसका उनको मार्कशीट अलग मिलेगा। तो इस तरह उनका डिप्लोमा फाइनल ईयर में जो है उनको दो मार्कशीट मिल जाएगा और एक मार्कशीट आपका फर्स्ट ईयर का हो जाएगा। तो अगर किसी कॉलेज में मार्कशीट मिली है तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं या मुझे व्हाट्सएप ज़रूर करें। तो आपका ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।